दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर, जहां हम पढ़ेंगे सामान्य ज्ञान से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि हिंदी, टीजीटी, पीजीटी और उसके अतिरिक्त सभी प्रकार के एग्जाम में समान रूप से उपयोगी होंगे, चाहे वो समूह की परीक्षा हो या फिर अन्य प्रकार की किसी भी परीक्षा में। तो पहला प्रश्न है, देखिए फटाफट से इस क्वेश्चन को करेंगे हम। पहला प्रश्न है, उष्णवलित उष्ण वलयिक प्रदेशों की हवा के प्रतिशत जल वाष्प गरिष्ठ रूप में डैश होंगे, कितना प्रतिशत होगा यह आपको यहाँ पर बताना है। और राइट आंसर इसके लिए ऑप्शन ए है, ये चार परसेंट होता है। अगला प्रश्न है, एक पेन ने मैदानी प्रदेश के क्षरण का क्लासिकल भू आकृतिक चक्र डैश का है। ऑप्शन दिए गए हैं, राइट आंसर बताना है। देखते हैं, राइट आंसर है ऑप्शन बी, अंतिम उत्पाद, भू भू आकृतिक चक्र का अंतिम उत्पाद है। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सा स्ट्रीम लोड का घटक नहीं है? जो नहीं है वह आपको बताना है, स्टीम लोड का घटक इनमें से कौन सा नहीं है। राइट आंसर ऑप्शन सी है इसके लिए, कछार का लोड। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सा जनजातीय अर्थव्यवस्था से संबंधित है? जनजातीय अर्थव्यवस्था से संबंधित इनमें कौन सा है? राइट आंसर है ऑप्शन डी, अंतरण कृषि, यह जनजातीय अर्थव्यवस्था से संबंधित है। अगला प्रश्न है, सही युग्म का चयन कीजिए। यहाँ पर आपको सही युग्म चयन करना है। इसके लिए राइट आंसर ऑप्शन डी है, ए और सी सही है, यानी कि कार्बेट नेशनल पार्क नैनीताल में है और राजा और उसके बाद जो गोविंद नेशनल पार्क है यह उत्तरकाशी में है। अगला प्रश्न है, सूची एक और दो का मिलान कीजिए। इसमें आपको मिलान करना है और राइट आंसर इसके लिए है ऑप्शन सी, केदारनाथ रुद्रप्रयाग में है, गंगोत्री उत्तरकाशी में है, मनसा देवी हरिद्वार में है और मायावती आश्रम चंपावत में है। अगला प्रश्न है, नीति आयोग के अध्यक्ष हैं। इसका राइट आंसर ऑप्शन बी है, प्रधानमंत्री नीति आयोग के अध्यक्ष होते हैं। भारत के राजघराने के राज्यों को विलयन करने का श्रेय डैश को जाता है। भारत के जो राजघराने थे, मतलब कि आज़ादी के बाद की यह बात है, आज़ादी के बाद जब राजघराने, बहुत सारे राज्य राजघराने ऐसे थे जिनका भारत में विलय नहीं हुआ था, तो उनको जब भारत में विलय करने का श्रेय इनमें से किसे जाता है? इसके लिए राइट आंसर है ऑप्शन ए, सरदार पटेल जी को है यह श्रेय। भारत को जब स्वतंत्रता मिली थी तब इंग्लैंड के प्रधानमंत्री भारत को जो स्वतंत्रता मिली थी तब इंग्लैंड के प्रधानमंत्री नहीं थे, इनमें से कौन नहीं थे? नहीं थे का मतलब कोई दो नहीं थे तो मतलब एक था जो। ठीक है, राइट आंसर ऑप्शन सी है, ए और बी, यानी कि लॉर्ड माउंटबेटन नहीं थे और विंस्टन चर्चिल नहीं थे। इसका मतलब कौन थे? क्लेमेंट एटली थे उस समय। अगला प्रश्न है, गांधी जी को राष्ट्रपिता का नामकरण किसने किया? यानी कि इनको राष्ट्रपिता नाम इनमें से किसके द्वारा दिया गया? राइट आंसर है ऑप्शन ए, सुभाष चंद्र बोस ने गांधी जी को राष्ट्रपिता का नाम दिया। अगला प्रश्न है, कौन, ये पहले का क्वेश्चन है। अगला प्रश्न है, किस देश में 1980 के बाद से ब्रिटेन के पहले परमाणु ऊर्जा संयंत्र का निर्माण करने की घोषणा थी? किस देश में 1980 के बाद से ब्रिटेन के पहले परमाणु ऊर्जा संयंत्र का निर्माण करने की घोषणा थी? इसके लिए राइट आंसर है ऑप्शन सी, चीन में। परमाणु ऊर्जा आयोग के अध्यक्ष के रूप में। अगला प्रश्न है, सागर के सतह जल का औसतन तापमान, सागर के सतह जल का जो औसतन तापमान है यह कितना होता है? राइट आंसर ऑप्शन सी है, छब्बीस दशमलव सात डिग्री सेल्सियस होता है, ऑप्शन सी। सभी परिसर व्यवस्थाओं को मिलाकर एक भौगोलिक क्षेत्र के रूप में बड़ी इकाई के रूप में बना दें तो उसे कहते हैं। जब सभी व्यवस्थाओं को मिलाकर एक भौगोलिक क्षेत्र के रूप में एक बड़ी इकाई के रूप में बना देंगे तो उसे क्या कहा जाएगा? राइट आंसर है इसके लिए ऑप्शन बी, बायोम उसे कहा जाता है। अगला प्रश्न है, दिल्ली, आगरा और मथुरा। दिल्ली, आगरा और मथुरा किस नदी के किनारे स्थित हैं? राइट आंसर है ऑप्शन सी, यमुना नदी के किनारे स्थित हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में किसने टाइप स्पेन भूगर्भ शास्त्री की परिकल्पना को सामने रखा? इनमें से किसने टाइप स्पेन भूगर्भ शास्त्री की परिकल्पना को सामने रखा? राइट आंसर है ऑप्शन सी, हगरस्ट्रैंड ने। अगला है, रासायनिक अपक्षरण किस प्रदेश में यांत्रिक अपक्षयन अपक्षयन के से ज़्यादा प्रभावशाली है? रासायनिक अपक्षरण यांत्रिक अपक्षरण के ज़्यादा प्रभावशाली किस क्षेत्र में है, किस प्रदेश में है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, शीतल तापमान प्रदेश में। ऑप्शन ए, शीतल तापमान प्रदेश में। जवाहरलाल नेहरू को कहा जाता है, जवाहरलाल नेहरू को इनमें से क्या कहा जाता है? राइट आंसर ऑप्शन बी है समाजवादी। अगला प्रश्न है, भारत चीन पंचशील संधि पत्र पर कब हस्ताक्षर किए गए? भारत चीन पंचशील संधि पंचशील संधि इसमें पांच शर्तें रखी गई थी, तो इसमें हस्ताक्षर कब किए गए? इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी उन्नीस सौ चौवन में। उन्नीस सौ चौवन में इस पर हस्ताक्षर किए गए। अगला प्रश्न है, पंचवर्षीय योजना के पीछे प्रेरणा रही, इनमें से किसकी प्रेरणा थी पंचवर्षीय योजना के पीछे? राइट आंसर ऑप्शन डी है, इनमें से कोई भी इसके लिए राइट आंसर नहीं है। इसी के साथ आज की ये क्लास यहीं पर एंड होती है। मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ नए प्रश्नों के साथ। धन्यवाद।